हो मिशन दी है बीच में शहीं थोड़ा डिसकरेक्ट हुआ हुआ है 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 के सबी को आवाज आ रही है ओर्डिबल कि येस बहुत ही स्पेशल बहुत ही अच्छी मोड़ी थी और बहुत सारे हमरे नहीं बहें जोइन किये हैं तो आज की मोड़ी में एक तरह से का जाए तो बाबा निया में फ्रेम वर्क दिया कि हमें क्या क्या प्राप्ट कुई है कि सबसे अच्छा पॉइंट आपके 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 परसेंटेज हो सकती है लेकिन कोई गुन कोई सकती ना हो ऐसा हो नहीं किकता है जैसे समय प्रमाड पर बच्चे कहते हैं कि मेरे में सकती हैं तो हैं लेकिन ये सकती वगुर नहीं है तो नहीं सब्द निशेद होगा ऐसे दाता कि बच्चे सदा धन्वान होगी पर्थाद भरपूर वह संपन होगी और एक बावा ने बताए बहुत इंपोर्टेंट बात कि 95 परसेंट आत्मा उससे हमें जो एटेन्मेंट फिलिंग ऑफ एटेन्मेंट रहता है उसको उसमें भी हमें हम अपने कार्मिक एकाउंट को सेटिल कर सकते हैं उनको अपने लव और वाइब्रेशन देखके नहीं त तो उक आन्मी काउंट बढ़ता जाएगा तो 5% जो करने उसमें उसमें डगमगायना नहीं है बाग्यारी बात है यह जब से पहली बात हों यह सबसे पहली बात हम यह इंट्रोस्पेक्ट कर सकते हैं कि बाबाने जो कहा तन्बंधन जनका भाग यह हुआ है तो हमें क्या लगता है कि TOTALITY में कितना पर्सिंटीज में वह बाग्यवान हम बने हैं जारों बातों है वह परसिंटेज क्या होगी यह प्रक्सिमेटली जो पैरामीट्र बाबने बताए जो क्रैटेरिया बाबने बताए इतनका भाग यह तो ऐसे ऐसे होगा मन का भागया तो ऐसे ऐसे हुआ बाबा ने पूरा एक systematic framework दे दिया तो कितना percentage में हमारा वो है अपा अपा अपाब ने क्या लगता है हाँ जी कोई भी बता सकते हैं कुछ क्या रहे थे मन के भागय के लिए जो बाबा ने बोला कि मन को बाप की तरफ लगाने मेहनत नहीं लगेगी सहजी बाप में मन लगा रहेगा बाप की मुहबबस के संसार में रहेगा तो वो ऐसा ही होता है कि ऐसा कभी ऐसा नहीं होता कि बहुत मेहनत लग रही है बावा को याद करने में और लिंक तूट जाता है बावा ने जैसे बताया कि एक बाव दूसरे न कोई इसी अनुभूती को मन का भागय कहते हैं तो ऐसे ही होता है clear है एक बाव दूसरे न कोई okay मन के बागय में और क्या किया सकता है मन के लिए कि भरपूर होता है वह सदा ही मन से मुश्कुराता रहता है मन के भागवान सदा इच्छा मात्रम अविद्या के स्थिति वाले होते हैं तो ऐसा तो नहीं है कि बिल्कुल भी किसी चीज़ की इच्छा नहीं होती है आप पुरिशार्थ की इच्छा होती है अच्छा अच्छा करें इसकी बीच्छाए हुई होती ही है तो इतना तो नहीं पहुचे और कोई शेयर करना चाहते हैं मन का भागी में क्या क्या बात हैंगी इसी को ही मनमना भावा ने बताया और और किसी के तरफ नहीं होता है सिर्फ बाबा ही रहते है उनमें तो उमन मना भागु का स्टेज है, मन सदा हर्षित पी रहता है, मन का भागय हो तो भागय विदाता जिन पर राजी होंगे, उनका जो आकाशन है किसी व्यक्ति वया वस्तु में नहीं होगा आकरशन का मतलब है, जरूरी नहीं है कि विकार उसके पीछे हो। विकार भी बहुतों नहीं, अदर विकार भी हो सकता है, लेकिन यही कारण निजन के हो, जिनका उपर भागय विदाता सी होंगा, उनकी निसानि बाब बताएगा, उनका किसी व्यक्ति व्यक्ति वश्तु में अकरशन नहीं होगा यह बहुत विशेस पॉइंट है उनका मन बहुत शसक्त और पावर्फुल होगा परमात्मा और शिव बाबा की प्रति डेडिकेटेड होगा अगर एक मन जो भी हम करम करते हैं जो भी हम बोलते हैं वो सबसे पहले मन में जो है उसका मन में थोट्स में आती है तब से पहले वो चीज तो अगर हमने थोट्स को डाइवर्ट कर दिया फोकुस कर दिया अबाबा की जगह पे तो हमारा तन तो हमारी एक तन मं जभन जो है और अटोमेटिकलिस तरफ ड़ थाएवर्ट हो सकता अगर हम अपने मन को सिर्फ मन पर भोक करें तो यह काम और लिए आफ यह नगerson कहें ब्दलन का लगना ग्यारा टॉपिक है सारी मॉल्डी का ये मन का भाग्या अगर ग्यान में हम नहीं होते हैं दुनिया के हिसाप से देखें तो हम किसको कहते हैं कि ये मन का भाग्या इनके पास है नॉन बिक्ष के लिए इसी टर्म वैसे जो अग्यानी होते हैं उनको वहां पर सुनने को नहीं मलते कि मन का भाग्या बस ये बोलते कि मन खुश्श है या फिर उदास अच्छा अच्छी बात बोले कि ये टर्म ही दुनिया में नहीं बुर्द्री का भाग्या यह का बहुत नहीं आती स्वाग्या है यह कि बमची अगरने करने भाग्या मेध्य को 1 पासन होगा कर्म योग कर्म भोग कर्म योग में परिवर्टित हो जब भी हम आंसर दे रहे हैं तो कोशिश करना है कि हम मेमोरी से ना दें एक्सपिरिंस के बिसिस पे दें प्रैक्टिकली आपको क्या लगता है तन का भागये मतलब क्या है दो नियुद्ध फॉरेश को फार दो पर टार्टिक कर्यों के अगर जाता है जैसे कोई भी शरीश और कोई भी प्राब्लम आती है आएगी तो सही पर क्या हम उसकी भासना हमें होती है हम जैसे कि अगर आवाज थोड़ी कमारी है तो हम विस्तार को सार में लाएंगे किस बात का विस्तार और किस बात का सार जैसे कि अगर कोई परिशान हो रहा है और दर्द हो रहा है इसको चिलाना होता है जिसको तन का भागया हो रहता है और वह सूल कौशे स्टेट में रहके उसको वह परिशान है नहीं होगा तो विस्तार में नहीं जाएगा सार में रहेगा और बाबा की हावी होने देना बहुत बड़ा कनेक्शन है तन और मन का हम अपना एक लाइव एक्जामपल आपके सामने रखेंगे हमारे टेंथ के बोर्ड के एक्जाम थे और उस समय बोर्ड की बहुत वैल्यू और हमारी तबियत एक्जाम वाले दिन ऐसी खराब होगी कि शायद हम उस समय निकालना था पूरा कॉंसें इतना चला गया के पूरे आंसर में से जो हमने इतने बड़े-बड़े याद किये कहां से आसका पेपर देखिया है, the moment हमने पेपर हांड ओवर किया और हमारे पेट में इतनी तेज से दर्द हमें लगा कि वो पेट में दर्द थी भी पहले तीन घंटाम रिलाइस किया, यह हमें भूलता नहीं है, इसी तरह से अगर हम सेवा में लग जाते हैं, बाबा ने हमें निमि एचीव किया जा सकता है, और तो बाकी कुछ नहीं लगता कि और कोई कारण हो सकता है, बाबा की तरफ भी हमारा जो लगन लगती है न, वो हमारे one-to-one नोती है, मतलब कि हैंनना नोती की सेवा है, दोनों साथ-साथ चल रहे हैं, अगर हम सेवा नहीं करते हैं, और से बाब निमित बना देता है, उस दिन बाबा याद रह जाता है, फिर तन कभी नहीं भासता, तो ऐसा हमारा लाइफ, हमें हमेशा यह एग्जामपल याद रहता है, लाइफ में कभी भी ऐसी तन की बात आ जाती है, तो उम शान्ति. बहुत अचा एग्जामपल था है, बाबा ने भी जैसे यही कहा कि, यह पॉइंट इसलिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कई बार हमें यह मिसकंसेप्शन हो जाता है, कि बाबा का हम बन गए, अब तो कोई बात या तो आएगी नहीं, या आएगी तो बाबा तुरन ठीक क बाबा ने कहा कि वो बीमारी आपकी प्रॉग्रेस में आप्स्टेकल ने बनती है, यह तनका भाग्या है, प्रॉब्लम तो आ सकती है, बीमारी तो आ सकती है, इसलिए बाबा कहते भी हैं कि संग्यम्योग के जो फ्रूट से मतलब कि दवायां वने खिला दो और बीमारी को विदा परो फिर, लेकिन वो आपकी आपस्टेकल ने बनेगी, यह बहुत बड़ी बात है यह, और कोई को चैट करना चाते हैं, तनका भाग्या क्या है, जब से बड़ा लाइव एक्जम्पल है हमारे सामने, दादी जान के हैं, उन्होंने, उनकी तब्वेत कैसी थे, डॉ उन्होंने अपनी लाइफ कैसे जी, बार बार यही बोलते हैं कि मैं दुवाओं से जी रही हूं आप लोगों के, यह शरीर अभी दवाईयों से नी चलता, दुवाओं से चलता और बाबा चला रहा इसको, यह काफी अच्छा एक्जम्पल है इससे चुए, यह जो बाबा इसकान लाइन काही मैं के टनका भाग्य क्या है, तो लाइव एक्जम्पल हमारे लिए दादी जाट के बने उसका, बिल्कुल, बिल्कुल! गाजम्पल है, तनका भाग्य उन्होंने अपने तनका एक एक, जाजाएंका का क्या कहएंगे? एक एक, बोडि का स понять, इसकी युज पाइब बावा के बंडारी में रोज एक रुपया चड़ा देते तो यह करते हैं इसे एक रुपय की एक इंट लगा देना तो मतलब मुझे यह से याद आता है कि गरीब का पांच रुपया और अमीर का पांच रुपया वह एक ही होता है मनलब उसका बैलन्स एक है तो मुझे रफ़ी सही है याद आ रहे हैं बहुत अच्छा एक्जाम्पल एक यहां पर बावा ने बहुत इंपोर्टन बात बताई है कि हमें देखना है कि हमारा नीड है या ग्रीड है अगर नीड है तो बावा ने बताया कि अधन का भागे बावा दे रहे हैं और सारे नीड फुल्फिल होगा ही होगा उसका इस्वरें बावा दे रहे हैं ग्रीड फुल्फिल नहीं हो सकता है तो हमें ग्रीड से बचना है बिलकुल यह बहुत इंपॉर्टन बात बावा ने गई कि धन का भागे है में रिसोर्स फुल्डेस आप लाइफ में फील करेंग स्वरें we इस फुल रूप में कई आत्म है इसे होती है कि इनके पास काफ़ी कुछ नहीं होगा लेकिन हो इतने प्रफल लेत रहते हैं और इतने बड़ा दिल UMCा होता है इसका बात कुछ होता है लेकिन वह संपός ही होते हैं उनको लगता है कि और को जाना बेंगी अमींवे है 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 तो क्या इसमें एड किया जा सकता है और तो यह तरी एक लए में और बोला सकते कि सकेर सिटि मेंडिलेटी कि स्कैर्ट सिटियों इसमें अगर सेवा करते समय आपको मान संमान की आशा है तो बावा वहां से योग नहीं देगा यह बहुत पारफुल नाइन है और इस पे चलने वाला भी मतब है मैं अपना एक्जामपल रखोंगी मैं आशा करती हूँ कि आप सभी जो भी जुड़े हुए इस लोग इस बात को एक ऐसे लेंगे कि इसमें मानसमान नहीं है मुझे कोई ऐसी मंत्रित किया तो मैं वहां थी और उसमें मैंने सचिन भाइजी की भट्टी को 15-20 दिन सुना था और उसमें बहुत सुन्दर बात थी कि वो स्थूल हमारी जो यात्रा होती है वो यह सिखा रहे थे कि सुक्ष्म से भाइजी टाइम है ना अदर्वाइस मैं नेक्स टाइम श अभी हम सुक्ष्म से स्थूल की तरफ जाएंगे क्योंकि स्थूल नहीं करेंगे तो सुक्ष्म की प्राप्ति नहीं होगी तो उसमें आवास पड़ था कि आवाज से हमें परे कैसे जाना है है ना तो हम प्रैक्टिस किया करते थे हम चुडियों के पास जाके सुनना एका स्थिती अच्छी हो गई और अचानक से बुलाया भी अब वहां हम गए तो हम बैठे थे और सुबह सुबह का टाइम और हम प्रैक्टिस कर रहें बहुत अम्रित विला के बाद पांच बज़े के बाद हमा कर बैठे बहुत सुन्दर हमारा योग की स्थिती और हम बैठे त अपॸितम से हमें याद आई कि इतनी सी आवाज से आप हिल जाएंगी, जैसे बावा हमें कहा रहा हो कि अब इतनी सी आवाज से हिर जयेंगी, अभी तो विनाश के सामय पे तब कॉन आएगा तुम्हे, तब शानती मिलेगी क्या, लिटर्ली इहमारे आवाज में पानों में और बाबा ने बुला खड़ी हो जाओ यहां से हम खड़े हो गए बाबा केते जाओ वहां पे जहां पे आवाज है हम वहां चले गए और हम बैट गए तो हमें देखा दो ही सेवा धारी थे जो इतने सारे बर्तनों को कर रहे थे और लिटरली जो भी ट्रॉली थी उसको हमारा इतना सुंदर योग लग गया फिर हमने अपनी आखों को खोला देखा कि वहां दो सेवा धारी थे बस दो सेवा धारी को देखे हमने बोला फिर हमें याद आई कि कोई तो कारण है ना पहले तो ऐसे आवाज नहीं होती थी तो कोई तो कारण है कोवीड का समय था तो तो हमने ऐसे अंदर से आई, आवाज में तो स्थित हो गई, अब तुम आगे क्या कर सकती हो, ऐसे ही हम पतानी बाबा ने संकल्प दे दिया, और हम ना उस समय ना काम में हमारा मन नी लग रहा था, हम जौब छोड़ी है हमने, दस साल होके, हम कोचिंग में भी ना हमारा मन न जाती है अपने बाब का, तो जब कहीं जरूरत होती है, तो यह सुझती है कि मैं बेटी हूँ, ऐसे वाले भावा हमारे अंदर आ रहे हैं, लौकिक से आ लौकिक ता आ गई हमारे अंदर, और हम देली वापिस आए, हमने अच्छे से काम फिर से किया, और फिर हमने जो भी ह हमारे मन में, जो भी हम से हो सकता है, आज हमने कोचिंग फिर से छोड़ दिया, क्योंकि कुछ कारण ऐसे हुए, हम नहीं कर पारे, और बाबा ने हमें कमी नहीं दिया, आज हम वो जो पढ़ रहे थे न, हमें वो सारा का सारा एक्जाम्पल ऐसे आ आगया, कि बाबा सच में मान, समान, कुछ नहीं चाहिए, हम बाबा के लिए क्या कर सकते हैं, पैसे से तो हम कुछ भी नहीं कर सकते हैं, हम उस लायक है नहीं, और हमारे भाव कैसे है, कि यह यग्य हमारा है, यह इश्वर यह परिवार हमारा है, तो आज हमारे पास नहीं आइंकम इतनी, हम लेते भ ऐखार जाए जाँ रहाए और दिए जारस दिए जारा था आसा बाब आशा करते हूं का इसमें ऐसा नीयाए कई नहीं आएगा क्यों हम जो लगत यह तो ऐगा कैस्य आब है ऑफ कि अब करें कि नहते हम तो का चालिके सेայ जाए कि हम एंड है कर दो hopeno और मची कहना चाहिए। जाते हैं तुझे से एक शक्ति मिल जाती है। बीमार थी, तो बाबन ने कहा था कि तुम सेवा करो, मतलब वो हॉस्पिटल में जाके नर्स की तरह सेवा करती थी, तो फिर जादर जादर उस ताइम पर सेवा करते हैं, बिजी रहते हैं, तो भी मन डाइवर्ट हो जाते हैं, और देखा है कि सेवा करते ठीक भी हो जाते हैं जब तक सेवा करते रहते हैं, तक तक ठीक हो जाते हैं, तो यह experience है तन के भागे का, कि अब कोछी ज़िए इतना हावी नहीं हो जाती है, कोई भी तन की बीमारी या तन की कोई भी व्यादी ज़िए, जन का भागे जन के भागे में क्या क्या एगा, काफी अच्छी पॉइंट ही, जो कि पहले हमने बात डिसकूस किया कि 95% हमें लगता है कि जो 5% के आत्मा है, वो उन से क्यों मिलता है, जो कोई-कोई एक खैल आता है, कि वाइव या नौट गटिंग कोपरेशन, बडबावा ने बता ही दिय है, तो 5% के जन से आ सकता है कार्मी के काउंट, तो उसमें डगमगाना नहीं है, यह मुझे बहुत ही इंपोर्टेन लगा, और उसको भी कैसे चुक्त करना है, अब भी बता रहे हैं कि गुड़ विसस और फिलिंग्स देना है, एक भी नेगेटिव आपरेशन नहीं जाना जब उनसे कोई कोप्रेशन ना मिले या फिर एटेनमेंट ना मिले, भवन इसको ऐसे भी कहा कि सभी से इस नहीं और साहियों की ब्राप्ति होगी, बहुत सूचम पॉइंट्स हैं सालिये, और, तो और क्या रखता है, जन का भाग्या हमें ब्राप्त है, तो और क्या रखता थोड़ा और डीपर लेवल पर जाके इसको अगर हम इंट्रस्ट कर सकते हैं, तो या फिर इस बात को मैंसे भी कह सकते हैं, ब्रामणों के बन में जब भी कोई सो संकल पाता है, सेवा का या कोई भी, तो तन, मन, धन, जन, चारो ही भाग्ये मिलके, उस बात को मैनिफेस्ट होने में हेल्प करते हैं, और यह एक्सपेरिंस अब दीरे-दीरे हमें होते हैं बेर लेवल पर, तो हम समझ पाते हैं कि कैसे हम तन, मन, धन, जन, भाग्या मिला को तो अब कनेक्ट कर पा रहे हैं कुछ अपने किसी एक्सपेरियंस के साथ ही प्रप्राप्ति होगी शिवानी बने एक बार एक अच्छा एक्स्पिरिंस सुनाया था इसमें कि पता नहीं कैसे लेकिन वह क्या रहे थे कि कुछ समय से ऐसा होने लगा है कि किसी भी यह कोईट से पहले की बात है कि कहीं भी जाना होता है किसी भी प्रोग्राम में कितना भी दिले हो जाने में कितने भी देर हम हो जाएं लेकिन वो सारी सिच्वेशन ऐसे बन जाती हैं कि टाइम पर महां पहुंच जाते हैं मतलब समय किस परकार सही होग जाता है समय भी सही होगी बन गया है तो अगर बाबा इससे किसी मोर्ली में एडिशन करेंगे तो अभी बाबा यह भी कह सकते हैं इस समय का भी भागिया है समय भी आपको सही रोग देते हैं इसी के साथ हमें भाई जी इसी के साथ हमें भी शिवानी दिदी का एक एक्सपीरेंस यारा है हमने सुना था उन्होंने बोला था कि एक बार उनको यूनों बहुत तेज खासी हो गए बहुत तेज खासी और उनके एक के बाद एक प्रोग्राम थे तो उनको एक बार मन में आन बोलते बोलते सो गई कि पांच घंटा कुछ नहीं होगा, पांच घंटा उनको कुछ नहीं होगा, वो विजुलाइज़ेशन करते करते सो गई, और उन्होंने पताया experience कि लिटरली जितनी टाइम का उनका था वो डूरेशन, फाइव आर्स का, फाइव आर्स कुछ नहीं इश्वांस भी साथ देने लग जाते हैं, जब आप इतने बावा को समर्पित हो जाते हैं, तो प्रकर्थी साथ देने लग जाते हैं कि क्योंकि मैंने फाइव आर्स का विजुलाइज़ेशन किया था, इसलिए उतना ही हुआ, तो इसमें सोते समय की subconscious mind की भी बात बहुत में उजागर हुई थी, कि क्या हम सोचके सो रहे हैं, कितनी फोकस की, फोकस उसमें था, पावर्फुल, you know, meditation, फोकस के साथ meditation की बात के देखें, तन्मन धंजन का भागे, तन्का भागे, कि हम सुन पा रहे हैं, हम बोल पा रहे हैं, हम बैठे हैं, ये भी तन्का भागे है, मन का भागे है कि ये बात हम समझ पा रहे हैं, समझा पा रहे हैं, बाबा की बात को हम comprehend कर पा रहे हैं, धन्का भागे, ये ऐसे कह सक कर सकते हैं स्मार्ट फॉन लेप्टॉप और मुबाइल इंटरनेट कनिक्शन राइट और जनका भागे हम आपस में इतने सारे लोग इतने अलग-अलग डिफ्रेंट डिफ्रेंट लोकेशन से चुड़े हैं एक दूसरे को मतुत कर रहे हैं हमागे बढ़ाने में दी जनका भ पाइजी यह उन्दर अनु परते हैं कि हमें कैसी भी परिष्टिति है कुछ भी है हमें चले थोड़ा सा ताइम अप्पी हो गया दो मिनट उपर भी हो गया इसे लगता है नहीं जोइन कर लेते हैं नहीं बोल पाएंगे तो सुनी लेंगे न और इंट्रस्प्शन पहुद्च toujours डी है जर मिन तो डो पे लोगभ ले डरे ओक वी हो एहा依 में कर्स्वेदि हो पर सकते हैं कर दretoह सकता हैं गजन है उनु अन्धोरा स realm ençaली है ऊझा कर दो कर दो हीरे जैसा मिला है जीवन मोती जैसा मन मोती जैसा मिला है जीवन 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 मोती जैसा मिला